आज हमें move brush देखना है कि ZBrush में move brush कैसे हम यूज़ करते हैं और उसको यूज़ करके हम कैसे अपने मॉडल को क्रिएट करते हैं, बेसिक स्कल्पटिंग कैसे करते हैं। तो ये मॉडल हमने लाइट बॉक्स से लिया है। लाइट बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट एक स्फीयर यहाँ पर ये है। आ, इसको डबल क्लिक आपको ओपन कर लेना है। डबल क्लिक करके तो यहाँ पर ये आ जाएगा। अब आप देख रहे हो कि एक स्फीयर है नॉर्मली। अब इस पर हमें काम करना है तो हम चलते हैं यहाँ पर। देखिए हमारा करंट में जो ब्रश है लोड है वो स्टैंडर्ड ब्रश है। हमें move brush को लोड करना है। आपको की बोर्ड से बी बटन को प्रेस कर लेना है और फिर मूव टूल के लिए M for move tool, M button को प्रेस कर लेना है। तो अब देखिए एम से जितने भी ब्रश हैं वो सारे के सारे आपको दिखाई दे रहे हैं। आपको यहाँ पर ये वाला ब्रश लेना है तो ये वी बना हुआ है तो आप वी प्रेस कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर move brush आ चुका है। ठीक है, आ, फिर से आपको बताते हैं, अगर आपको ब्रश सिलेक्ट करना है तो देखिए आपको B for brush, M for move और वी उसका कोड है, तो बी एम वी। तो आप जल्दी से इसको क्लिक करेंगे तो आपका जो move brush है वो लोड हो जाएगा। अब इसको यूज़ करना है यहाँ पर। तो देखिए अगर हम इसको अभी चलाते हैं यहाँ पर तो इस तरह से इसका जो मेस है ये मूव हो रही है, क्योंकि ब्रश का साइज़ छोटा है। तो आपको ब्रश का साइज़ मेंटेन करना होगा, इसके अकॉर्डिंग ब्रश का साइज़ जो है वो सेट करना पड़ेगा। तो हम एस प्रेस करते हैं, ब्रश का साइज़ थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं। आप यहाँ से ड्रॉ साइज़ से भी कर सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे हो कि ये सिमेट्री हमारी ऑन है। तो अगर हम ब्रश को अब ऐसा करते हैं इस तरह से, किसी भी कैरेक्टर के ऐसे अगर हमें हॉर्न बनाने हैं ऊपर के सिंग, तो फिर हम ऐसे बना सकते हैं। और अगर आपका सिमेट्री ऑन नहीं है, ये ये देखिए ये जो सिमेट्री ऑन नहीं है, तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, आपका एक साइड ही बनेगा। तो आप मेक श्योर हो जाना, अगर सिमेट्री आप ऑन करते हो तो आप ब्रश के बेनिफिट को और ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर सिमेट्री ऑन करने के लिए एक्स बटन को प्रेस करते हैं ताकि ये सिमेट्री ऑन हो जाए। और साइज़ को अपने अकॉर्डिंग सेट करना होगा कि कितना छोटा है कितना बड़ा एरिया हमको मूव करना है वहाँ से। तो लेट्स की हमने यहाँ पर मूव कर दिया ये इस तरह से। अब हम यहाँ पर साइड में चलते हैं। साइड से हमें थोड़ा सा पीछे साइड में भी लेके आना है, तो हम ऊपर वाले शेप को थोड़ा सा पीछे लाते हैं। अब देखिए कि पूरा शेप बाहर नहीं आ रहा है, तो हम ब्रश के साइज़ को थोड़ा सा बढ़ाएंगे ताकि हमारी ज़्यादा मेस हम कवर कर पाएँ, और उसके बाद हम पीछे मूव करेंगे। देखिए एक शेप बन गया आपका इस तरह से। आप थोड़ा सा साइड से चाहते हैं या बैक से चाहते हैं, कि थोड़ा सा टिल्टेड या वेव फॉर्म में हो तो आप यहाँ से भी थोड़ा सा वेव फॉर्म दे सकते हैं। तो देखिए कितना प्यारा आपने हॉर्न बना दिया और इसी टाइप से आपकी स्कल्पटिंग होती है। तो ये हमारे हॉर्न बन गए। अब लेट्स के हम इसके पीछे कुछ इसका टेल टाइप का बनाना चाहते हैं, तो ब्रश का साइज़ थोड़ा सा हमने बड़ा किया ये, और इसका टेल बनाते हैं। यहाँ से बनेगा टेल, तो इस टाइप से टेल हम यहाँ से निकाल लेते हैं नीचे साइड में इस टाइप से। पर अभी बिल्कुल स्ट्रेट ऑफ, ये यहाँ पर देखिए डबल यहाँ पर निकल रही है, है ना। तो ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा, हमें टॉप से देखना पड़ेगा क्योंकि टॉप से हमें दिखाई देगा कि ये सिंगल जा रही है डबल। तो यहाँ पर इस तरह से हमें निकालना पड़ेगा जी। और फिर साइड से या टॉप से जा करके हम थोड़ा सा इसको वेवी लुक दे सकते हैं। तो साइज़ बड़ा करेंगे और हल्का सा वेवी लुक देंगे यहाँ पर। एक्स बटन जो एक्स है इसका सिमेट्री इसको ऑफ कर देंगे और फिर एक साइड में इसको हम मूव करा सकते हैं। तो साइज़ थोड़ा सा और बड़ा करेंगे आप यहाँ पर, ये शेप ऐसा होना चाहिए, ये थोड़ा सा इस साइड में होना चाहिए। ये साइड से आपको कैसा करना है, इसको थोड़ा सा वेवी लुक ऊपर साइड में हमें देना है। साइज़ बड़ा करते हैं ब्रश का, थोड़ा सा ब्रश का साइज़ ऊपर होना चाहिए, ये इस टाइप से। तो एक वेवी लुक आ गया इसकी टेल में, देखिए जी। move brush यूज़ करके हमने ये किया हुआ है। अब इसके अगर ईयर बनाने हैं आपको तो एक बार सिमेट्री और फिर से ऑन करनी पड़ेगी। साइज़ छोटा करते हैं और इस तरह से हम इसका शेप बाहर निकालते हैं, कुछ इस टाइप से। अब इसके टॉप से जाते हैं और इसके फ्रंट ये जो बैक साइड से जो ईयर है, ब्रश का साइज़ छोटा करते हैं, इनको मूव करके अंदर करना है क्योंकि ये इतना बाहर नहीं होते हैं। तो साइज़ थोड़ा ब्रश का बड़ा करके ये अंदर करने, ये देखिए इस टाइप से। फ्रंट से आप एक बार देख सकते हैं और आपको लगता है कि फ्रंट से भी इनको अंदर करना है तो आप इनको फ्रंट से भी थोड़ा थोड़ा सा अंदर कर सकते हो मूव करके। तो ये सारा का सारा जो आ, जो स्कल्पटिंग आप कर रहे हो ये मूव टूल से कर रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में, नए ब्रश को देखेंगे। आपको किस टाइप के ब्रश की हेल्प चाहिए आप कमेंट कर सकते हो। Thank you.